Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है JAI HIND Reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तानी पत्रकार Arzoo kazmi जी को, जिनके स्पेशल गेस्ट होंगे भारत से मौलाना Sajid Rashidi। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को subscribe कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
आज ज्वाइन किया है मौलाना Sajid Rashidi साहब ने, जो कि प्रेसिडेंट हैं ऑल इंडिया इमाम एसोसिएशन के। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब कि आज आप आए।
शुक्रिया।
मौलाना साहब, सबसे पहले मेरा आपसे सवाल ये है कि हम आजकल ये देखते हैं कि इस्लामिक कंट्रीज हों चाहे हिंदुस्तान हो, हमें कोई मुसलमानों में बड़ा लीडर जो जो पहले कहा जाता है कि हुआ करते थे, उस तरह के कोई लीडर हमें नजर नहीं आते। अगर आ, हम पॉलिटिक्स की बात करें तो हमें ऐसे लोग तो दिखाई देते हैं जो वोट के लिए बात कर रहे होते हैं, लेकिन कोई बड़ा इस्लामिक लीडर जो है वो हिंदुस्तान से क्यों हमें निकलता हुआ दिखाई नहीं दे रहा?
देखिए, इस्लामी तारीख को अगर हम पढ़ते हैं तो इस्लामी तारीख में हमें ये बातें मिलती हैं कि जो यहूद और नसारा हैं उन्होंने कभी भी ये बात नहीं उनके गले उतरती कि मुसलमान मुत्तहिदा प्लेटफार्म पर होकर अपनी आवाज़ उठाएं और अपने मजहब की तालीम और तरबियत और उसकी तबलीग का काम करें। उन्होंने हमेशा हमारे अंदर इस तरह की बातें छोड़ के रखी हैं कि हम एक जगह नहीं हो पाते। और इसको ऐसे भी कहा जा सकता है कि जैसे जो जो कुर्ब क़यामत का वक्त आएगा ये हालात और बद से बदतर होंगे, क्योंकि मुसलमान खास तौर से दीन से बहुत दूर हो गया है, कुरान से दूर हो गया है, नबी की सुन्नतों से दूर हो गया है और वो खालिस दुनियादार हो गया है। अब यानी मुसलमान सिर्फ नाम का रह गया है। अगर हम देखें तो ये कह सकते हैं कि इस्लाम, ईमान, ईमानदारी, अखलाक, किरदार, ये मुसलमान का जो असल काम था, ये असल चीजें जो उसकी थी वो उसकी जिंदगी से निकल गई हैं। अब ये चीजें दूसरों ने अपना ली हैं, इसीलिए वो दुनिया में फल फूल रहे हैं। देखिए, मुसलमान का काम ये था कि लोगों की मदद करे, और जितना हो सके रिफाह आम के लिए काम करे। आज मुसलमान कोई भी रिफाह आम के लिए काम नहीं कर रहा है। जैसे पहले जमाने में कुएं खुदवाए जाते थे, रास्ते पे नल लगवाए जाते थे, रास्ते पे साय के लिए दरख्त लगाए जाते थे या कोई साइबान की चीज बनाई जाती थी या खाना तकसीम किया जाता था। आज वो चीजें बिल्कुल मुसलमानों के अंदर से निकल गई हैं और मुसलमान उसको अच्छा भी नहीं समझ रहा है। इसलिए कहीं ना कहीं हमारे अंदर वो चीज, वो मोहब्बत जो आपसी इत्तिफाक और इत्तेहाद वाली मोहब्बत थी, ईमान वाली जो मोहब्बत थी, वो ईमान वाली मोहब्बत खत्म हो गई है और हर आदमी दुनिया के पीछे भाग रहा है। इसलिए उसको फर्क नहीं पड़ता कि हम उम्मत वाहिदा हैं, हमें दुनिया में हमारा वजूद किस लिए है और किस लिए नहीं है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। वो सिर्फ रात में सोता है, वो सोना भी उसकी मजबूरी है, नहीं तो अगर 24 घंटे का दिन हो जाए तो वो 24 घंटे दुनिया कमाने में लगाए। दीन, दीन कमाना, दुनिया, दीन सीखना, कुरान सीखना, अ, हमारे फराइज क्या हैं, हमें दुनिया में क्यों भेजा गया, ये सारी चीजों से बिल्कुल दूर हो गया है मुसलमान। इसलिए हम में जब इत्तिफाक नहीं है तो इत्तिफाक ना होने की वजह से हमारा कोई लीडर भी नहीं है। दूसरी एक बहुत बड़ी बीमारी ये है आरजू जी कि मुसलमान हिंदुस्तान में खास तौर से इस चीज को बहुत मायूब समझता है कि मैं किसी मुसलमान को अपना लीडर समझूं। वो ये सोचता है कि बाहमी उख़ुव्वत मोहब्बत जो बिरादरान वतन के साथ हमें रखनी चाहिए, अगर हम किसी मुसलमान को अपना लीडर मानेंगे तो कहीं ना कहीं उसको नुकसान पहुंचेगा और वो लोग ये कहेंगे कि साहब ये देखो मुसलमान के पीछे चल रहे हैं, ये मुसलमान तो अपना अलग फिर मामला लेके चलने वाले हैं। इसीलिए हमने मुस्लिम लीग को हिंदुस्तान के अंदर दफन कर दिया एक तरह से। मुस्लिम लीग जो आजादी के बाद में हिंदुस्तान में थी वो बिल्कुल दफन हो गई है और एक सीट पे वो बाकी रह गई है। वहां भी ई अहमद आखिरी एमपी थे उसके, अब उसके बाद में मेरे ख्याल के उसका कोई एमपी भी नहीं। तो मुसलमान ने उसको बिल्कुल अलग थलग कर दिया है। यही सोच हर मुसलमान के अंदर पैदा हो गई है। इसीलिए हमने आजादी के बाद से नेहरू से लेकर राहुल से लेकर सोनिया से लेकर मुलायम सिंह से लेकर और मायावती से लेकर जितने भी लीडर हैं, तमाम हिंदू लीडरों को अपना लीडर माना है और उन्हीं के पीछे हमने चलने की कोशिश की है और उन्हीं को वोट देने की कोशिश की है। हमारे जो अकाबिरीन सियासतदान थे आजादी के बाद में, उन्होंने भी इसी में आफियत समझी कि हम कांग्रेस के साथ रहें, मुस्लिम लीग का साथ ना दें। और उन्होंने हमें आजादी के बाद में बताया कि देखो अगर हम मुस्लिम लीग के साथ जाएंगे तो एक बंटवारा तो हो चुका पाकिस्तान के नाम पे, कहीं ऐसा ना हो फिर एक नए बंटवारे की तरफ हम चल पड़े। इसलिए हमें हिंदू को ही अपना लीडर मानकर इस मुल्क में अपने मुस्तकबिल को तलाशना है, मुस्तकबिल को देखना है।
आज भी वही सोच हमारे उलमा के अंदर भी, हमारे सियासतदानों के अंदर भी बिल्कुल वही सोच है। उसी सोच को लेकर मुसलमान चल रहा है, इसीलिए कोई मुसलमान लीडर पैदा नहीं होता। और जो मुसलमान एमपी मिनिस्टर बनते भी हैं, उनकी हैसियत सिर्फ मिनिस्ट्री तक होती है, एमपी तक होती है। कौम में उनकी कोई पकड़ नहीं होती कि वो किसी वजह से अगर चुनाव लड़ने के लिए निकल जाएं तो कांग्रेस में कई सारे लोग ऐसे थे, अहमद पटेल थे, अभी गुलाम नबी आजाद हैं, सलमान खुर्शीद हैं, ये लोग जब चुनाव लड़ने के लिए मैदान में निकलते थे तो इनकी जमानतें जब्त हो जाती थी। इसलिए कांग्रेस ने राज्यसभा देकर इनको हमेशा पाल के रखा है और मुसलमानों के लिए एक चेहरा बना के रखा है। कांग्रेस ने हमें हमेशा मुसलमानों को खास तौर से अपनी कठपुतली बनाया, वोट बैंक समझा और जितना नुकसान कांग्रेस हिंदुस्तान में मुसलमानों को पहुंचा सकती थी वो कांग्रेस ने नुकसान पहुंचाया, जिसका खमियाजा आज हम भुगत रहे हैं।
बिल्कुल ठीक, लेकिन साथ-साथ मौलाना साहब ये भी देखने में आया है कि जो हिंदुस्तानी मुसलमान हैं वो दूसरे रिलीजन चाहे वो हिंदू हो, सिख हो, उनके साथ यकजहती दिखाई नहीं देती। त्योहार भी होते हैं तब भी आपस में कुछ ना कुछ झगड़ा चलता रहता है। हमने जो आ, मुस्लिम लीडर्स थोड़े बहुत देखे हैं हिंदुस्तान के, चाहे Owaisi साहब हों या उनके भाई हों, वो हिंदुइज्म के खिलाफ बातें करते हैं, हिंदुओं के खिलाफ बातें करते हैं। ये कहाँ तक ठीक है इस तरह की नफरत फैलाना? किसी और मजहब में आ, हमने नहीं देखा कि उनके लीडर जो है वो किसी रिलीजन को लेकर आ, अपना वोट बैंक बना रहे हो, जो कि हमें हिंदुस्तान में नजर आता है।
देखिए, Owaisi साहब जो अपनी सियासत लेकर चले हैं, मैं समझता हूं Owaisi साहब अपनी जात पर अपनी सियासत को लेकर नहीं चल रहे हैं। अगर आप डीपली उसको सोचेंगे कि असदुद्दीन Owaisi साहब की सियासत कहां से पनप रही है, तो आपको बिल्कुल साफ पता चलेगा कि कांग्रेस को खत्म करने के लिए, मुसल, मुस्लिम वोट को बिखराने के लिए, मुंतशिर करने के लिए BJP ने असदुद्दीन Owaisi को पानी देने का काम किया है, उसको पालने का काम किया है। मुसलमान उनको अपना लीडर नहीं मानता। मैंने बताया कि एक तो सबसे बड़ी वजह यह है कि मुसलमान ये समझता है क्योंकि हम माइनॉरिटी में हैं यहाँ, अगर मुसलमान अपना लीडर अपना अपनी पार्टी बनाएगा भी तो हम प्राइम मिनिस्टर तो नहीं बना सकते अपना। जब हम प्राइम मिनिस्टर नहीं बना सकते तो फिर हमें अपनी पार्टी बनाने से फायदा क्या है? लेकिन एक बात है कि हम अपना वजूद बनाकर अगर किसी पार्टी को सपोर्ट करें तो उससे हमें फायदा हो सकता है।
लेकिन वो यहाँ की जो सियासी पार्टियां हैं वो हमारे वजूद को बनने नहीं देती और मुसलमान उस तरफ ध्यान भी नहीं देता। सबसे बड़ी बात यह है। और कोई लीडर, कोई कायद ऐसा हमें मिलता भी नहीं जिसके पीछे मुसलमान चल सके। तो असदुद्दीन Owaisi साहब की जो राजनीति है वो सिर्फ और सिर्फ इस तरह की राजनीति है जिस तरह BJP की राजनीति है कि मुस्लिम बात, मुसलमानों को, पाकिस्तान को और जिहाद का नाम लेकर, ट्रिपल तलाक का नाम लेकर या इस तरह की बातें करके जिस तरह हिंदू वोट बैंक को वो इकट्ठा करने का काम करते हैं, इसी तरह से असदुद्दीन Owaisi साहब इस तरह की बातें करके मुस्लिम वोट बैंक बनाने की कोशिश करते हैं। BJP और असदुद्दीन Owaisi में कोई फर्क नहीं, मैं, मैं तो नहीं मानता। मैं यहाँ भी चैनलों पर कहता हूं इस बात को, और मैं तो यहां तक कहता हूं कि असदुद्दीन Owaisi जो है BJP का एटीएम है, जितना पैसा डाला जाता है उतनी बात होती है। तो वही मामला आता है फिर कि देखिए, हमें ना तो इत्तिफाक और इत्तिहाद है, ना इत्तिफाक और इत्तिहाद के बाद हमें इतनी ताकत है कि हम अपना प्राइम मिनिस्टर बना सकें। जब हम प्राइम मिनिस्टर नहीं बना सकते तो फिर हमें वो चीजें, उन चीजों के करने से कोई फायदा नहीं है कि हम अपनी पार्टी बनाकर लेकर चलें, एक कायद को मानकर चलें, हम एक आदमी के पीछे चलें, इस तरह की राजनीति करें, ये उससे कोई फायदा हमें होने वाला नहीं है और न फायदा हो सकता है। फायदा हमें जब भी हो सकता है वोट बैंक हमारा इकट्ठा हो जाए और इकट्ठा होकर वो किसी एक पार्टी को सपोर्ट करे अपनी कुछ शर्तें मनवाकर कि साहब हमारी ये ये शर्तें हैं, हमें असेंबली में ये चाहिए, पार्लियामेंट में ये चाहिए, सरकारी नौकरियों में ये चाहिए, इस तमाम चीजें मनवाकर जब हम कोई बात करेंगे वो तभी हो सकता है जब वोट इकट्ठा हो। वोट इकट्ठा होने का नाम नहीं ले रहा है, क्योंकि पहले कांग्रेस के साथ हम लोग थे सारे मुसलमान, उसके बाद में समाजवादी पार्टी बनी, कुछ मुसलमान समाजवादी के साथ चले गए, उसके बाद बसपा पार्टी बनी, कुछ मुसलमान बसपा के साथ चले गए, उसके बाद राष्ट्रीय लोकदल पार्टी बनी, कुछ मुसलमान उसके साथ चले गए, अब कुछ मुसलमान असदुद्दीन Owaisi साहब के साथ चले गए, कुछ मुसलमान जो है आम आदमी पार्टी के साथ चले गए। अब मुझे बताइए, अगर 10-15% वोट है हमारा, 14-15% वोट है, 14-15% वोट अगर चार जगह चला जाएगा तो उसकी हैसियत क्या रह जाएगी, उसकी वक़्त क्या रह जाएगी? तो हमारे वोटों को मुंतशिर करने का काम बाकायदा किया जाता है। ना इसको हमारे सियासतदान समझते हैं, ना इस पर कोई रणनीति बनाते हैं, ना कभी मिलजोड़ कर सर जोड़कर वो बैठने की कोशिश करते हैं। क्योंकि हर आदमी अपनी पार्टी में रहकर अपने मफाद को तलाश कर रहा है, कौम के मफाद क्या है और कौम को किन चीजों से फायदा हो सकता है, ये किसी मुस्लिम लीडर को नहीं पड़ी हुई है।
दोस्तों, आशा करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी और Arzoo kazmi जी और मौलाना Sajid Rashidi का ये पूरा डिस्कशन आपने अंत तक देखा होगा, जहां पे आपने देखा Arzoo kazmi जी के सवालों का जवाब दिया मौलाना रशीदी ने और आपको जानने को मिला कि भारत का एक मौलाना क्या सोच रखता है। खासकर जब Arzoo kazmi जी ने उनसे ये पूछा कि भारत में बड़ा मुसलमान लीडर क्यों नहीं है, तो आपने जाना मौलाना रशीदी के जवाब। और हम जानते हैं कि मौलाना रशीदी जब नेशनल न्यूज पे भी आते हैं तो वो बातों को गोल गोल घुमाने में एक्सपर्ट है। बाकी आपने देखा Owaisi पे भी उन्होंने अपनी राय रखी, Owaisi को तो भारतीय जनता पार्टी की बी टीम में बता दिया। तो इसके बारे में आपके क्या विचार है, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।